तो फ्रेंड्स, अब आप मुझे फॉलो कर सकते हैं अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। प्लेलिस्ट में जाके डाउनलोड कीजिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप और सर्च कीजिए Pratiksha Acharya. तो वहाँ पा सकते हैं आप सभी अपडेट्स मेरे कोर्सेज के बारे में, देख सकते हैं मेरे सारे लेसन्स और स्लाइड्स डाउनलोड करके देख सकते हैं उनको ऑफलाइन। तो अभी कीजिए download Unacademy learning.
Hello friends, welcome to online study bites. मैं हूं प्रतीक्षा। यूपीपीएससी की तरफ से एक एलटी ग्रेड से संबंधित एक और खबर आ रही है कि जो रिजल्ट नवंबर माह में घोषित होने वाला था वो टल चुका है और उसकी डेट आगे बढ़ चुकी है, यानी कि एक महीने बाद अब इसका रिजल्ट घोषित हो सकता है। इस बार जो एलटी ग्रेड की सीटें हैं वो भी भर पाना मुश्किल हो रहा है और ये वजह बन सकती है न्यूनतम अर्हता अंक की अनिवार्यता की वजह से। और जो रिजल्ट आएगा वो अब आर ओ ए आर ओ के बाद ही घोषित होगा, यानी कि दिसंबर के अंत तक एलटी ग्रेड की जो परीक्षा का परिणाम है वो घोषित हो सकता है। नवंबर में अब कोई चांसेस नहीं है एलटी ग्रेड के परिणाम के घोषित होने के बाद। और विस्तार से देख लेते हैं तो इसमें भी यही लिखा है कि जो दिसंबर के अंत तक एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा का परिणाम घोषित कर सकता है यूपीपीएससी, और इसमें सभी सीटें भर पाना मुश्किल नजर आ रहा है। साथ ही अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की तरह इस भर्ती परीक्षा में भी न्यूनतम अर्हता अंक की अनिवार्यता लागू की गई थी। हालांकि अभ्यर्थी कह रहे थे कि न्यूनतम अर्हता अंक की अनिवार्यता समाप्त हो जाए, उनकी डिमांड है, अभ्यर्थियों की डिमांड यही रहती है कि न्यूनतम अर्हता अंक की जो अनिवार्यता है समाप्त हो जाए, जिससे कि जो सीटें हैं वो पूरी फिल हो पाएँ। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती के लिए 15 मार्च से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हुई थी और इसके तहत राजकीय स्कूलों में 15 विषयों में दस हजार सात सौ अड़सठ शिक्षकों की भर्ती होनी है। इनमें पाँच हजार तीन सौ चौंसठ पद पुरुष और पाँच हजार चार सौ पद महिला शिक्षकों के हैं और भर्ती केवल लिखित परीक्षा से ही होनी है। यह परीक्षा 29 जुलाई को प्रदेश में उनतालीस जिलों के 1760 केंद्रों पर आयोजित की गई थी और परीक्षा के लिए कुल सात लाख तिरसठ हजार तीन सौ सत्रह अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे, जिनमें से बावन पॉइंट थ्री फीसदी अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए थे और परीक्षा का परिणाम जो है वो दिसंबर तक के अंत तक आने की उम्मीद है। तो अभी उम्मीद है, फाइनली नहीं कहा जा सकता। उम्मीद नवंबर में भी थी, लेकिन अब एक और महीने के लिए टल दिया गया है, टाल दिया गया है ये रिजल्ट। आयोग अभी आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सत्रह की प्रारंभिक परीक्षा और आई आर आई टेक्निकल परीक्षा का परिणाम घोषित करने की तैयारी कर रहा है। इसके बाद एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती का परिणाम घोषित किया जाएगा। पिछले दिनों अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती का परिणाम आया था, जिसमें बड़ी संख्या में अभ्यर्थी न्यूनतम अर्हता अंक भी प्राप्त नहीं कर सके थे और हजारों पद खाली रह गए थे। और ऐसे में एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की भी यही हालात हो सकते हैं।
हालांकि अभ्यर्थी इस मांग को लेकर लगातार आंदोलन कर रहे हैं कि परीक्षाओं से न्यूनतम अंक की अनिवार्यता समाप्त की जाए। कई अभ्यर्थियों ने तो कोर्ट भी याचिका भी दायर कर रखी है। आयोग के कुछ अफसरों का मानना है कि न्यूनतम अर्हता अंक के कारण एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में भी सभी सीटें भर पाना मुश्किल नजर आ रहा है। तो सभी सीटें भर पाना मुश्किल नज़र आ रहा है न्यूनतम अर्हता अंक के कारण। और न्यूनतम अर्हता के अंक जो हैं वो मैं आपको बता देती हूँ कि आप अगर जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको 60 मार्क्स लाने होंगे। अगर आपके 60 से कम आते हैं तो आप फेल ही माने जाएंगे। अगर आपके 60 हैं तभी आपका मेरिट में नाम हो सकता है। देन उसके बाद अगर आप ओबीसी या एससी एसटी के हैं तो आपको 45 मार्क्स लाने होंगे। तो ये मार्क्स जो है ये न्यूनतम अर्हता बनाई गई है। अगर आपके इतने मार्क्स ही आते हैं तभी आपको आगे शामिल किया जाएगा, आगे जो मेरिट बनेगी उसमें शामिल किया जाएगा। अगर इससे कम आपके मार्क्स हैं तो आपको फेल ही माना जाएगा और मेरिट में आने के कोई भी चांसेस नहीं रहेंगे। तो ये न्यूनतम अर्हता की अनिवार्यता कर दी गई है एलटी ग्रेड में, और ये पहले ही बता दिया गया था कि न्यूनतम अंक होंगे और इतने अगर आपके अंक हैं तभी आप आगे प्रोसेसिंग में, आप आगे की प्रक्रिया में शामिल हो पाएंगे। अभी के लिए इतना ही। कोई भी एलटी ग्रेड से संबंधित खबर आती है, रिजल्ट से संबंधित कोई खबर आती है, आप तक पहुंचती रहेगी। तो प्लीज़ बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें, लेकिन उससे पहले अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye, take care and thanks for watching.